दोस्तों क्या आपके भी फ़ोन में यही प्रॉब्लम है कि आपके फ़ोन में किसी का भी कॉल आता है और वो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर दिखाई नहीं देता है? जैसे हम यहाँ पर एक कॉल करते हैं अपने इस फ़ोन में और अभी आपको देखने को मिलेगा कि जो हमारे फ़ोन में कॉल आया हुआ है वो हमें यहाँ पर शो हो रहा है और इस पर क्लिक करके हम अपने इस कॉल को कनेक्ट यानी कि उठा सकते हैं और इसे हम कट भी कर सकते हैं। अगर आपके फ़ोन में ये प्रॉब्लम है कि आपके फ़ोन में किसी का भी कॉल आता है और वो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर शो नहीं होता है तो इस प्रॉब्लम को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। बस यहाँ पर आपको कम से कम दो या तीन स्टेप आपको फॉलो करना होगा और उसके बाद आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है कि आपको अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। सबसे पहले आप यहाँ से सेटिंग को ओपन करेंगे। सेटिंग को ओपन करने के बाद इस तरीके से आपके फ़ोन में सेटिंग ओपन हो जाएगा। जब इस तरीके से आपके फ़ोन में सेटिंग ओपन हो जाता है, ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। जैसे आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा ऐप्स के नाम से या मैनेज ऐप्स के नाम से। आपको यहाँ पर उस एप्लीकेशन या सेटिंग पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर मिलेगा मैनेज ऐप, आपको इस पर टच करना है और यहाँ पर आपके सारे के सारे एप्लीकेशन आ जाएंगे। आपको उस पेज पर आ जाना है अपने फ़ोन में जहां पर आपके सारे एप्लीकेशन आपको देखने को मिलते हैं। सबसे पहले आप यहां पर क्या करेंगे कि मिल जाएगा कॉन्टेस्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहां पर देखने को मिलेगा क्लियर डेटा, आपको इस पर क्लिक करना है और क्लियर ऑल डेटा पर क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। इतना काम करने के बाद मिल जाएगा नोटिफिकेशन, आपको इस पर टच करना है और ये सारी की सारी नोटिफिकेशन आपको चालू कर देना है अपने फ़ोन में। उसके बाद यहाँ से बैक आ जाइए। अब यहाँ पर आपको देखना है कॉल एप्लीकेशन आपका कहाँ पर है जिससे आप एक कॉल लगाते हैं। अगर नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना है कॉल या आपको सर्च करना है फ़ोन। जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने आ जाएंगे दो एप्लीकेशन, एक फ़ोन के नाम से आएगा, एक आएगा फ़ोन सर्विस के नाम से। आपको सबसे पहले फ़ोन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा नोटिफिकेशन, आपको इस पर टच करना है और ये सारी की सारी सेटिंग आपको इस तरीके से आपको यहाँ पर चालू कर देना है। चालू करने के बाद बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पर मिलेगा क्लियर डेटा, आपको इस पर टच करना है। यहाँ पर मिल जाएगा क्लियर ऑल डेटा, आपको इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। इतना काम करने के बाद यहाँ से आप बैक आ जाइए। जैसे आप यहाँ से बैक आ जाएंगे, फ़ोन सर्विस पर क्लिक करेंगे। फ़ोन सर्विस पर क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा क्लियर ऑल डेटा, आपको इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। ये सारा प्रोसेस आपको यहाँ पर करना होगा अपने फ़ोन के सेटिंग में यहाँ पर आकर। इतना काम करने के बाद अब आपको क्या करना है कि आपको जाना होगा प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर सर्च करना होगा फ़ोन बाय गूगल, यानी कि जो भी आपके फ़ोन में डायलर है उस पर आप एक क्लिक करेंगे। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आपको इस पर टच करना है। इसमें आपको देखना है कोई अपडेट आया है। अगर कोई अभी अपडेट आया हुआ है तो सबसे पहले आप यहाँ पर इसे अपडेट करेंगे। अगर आपका ये डिसेबल है तो आप इसे इनेबल कर देंगे। उसके बाद आपका सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। बाई चांस अगर आपका अभी भी ये प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो आपको यहाँ पर क्या करना होगा जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद इस पर टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा रीसेट। जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे रीसेट तो आपके सामने बहुत सारी सेटिंग आ जाएंगी। यहाँ पर आपको देखने को एक सेटिंग मिलेगा एडिशनल सेटिंग, आपको इस पर टच करना है। टच करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग मिल जाएगा जिसे कहते हैं रीसेट सेटिंग। तो यहाँ पर आ जाएगा फैक्टोरी रीसेट, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको रीसेट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप अपने फ़ोन को एक बार रीसेट कर देंगे। हो सकता है कि आपका कोई ऐसा प्रॉब्लम हो जो आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर कोई टेक्निकल इशू की वजह से आपका कॉलिंग शो नहीं हो रहा है, तो अपने बाद में अपने फ़ोन को आप यहाँ से रीसेट कर देंगे और उसके बाद सारा प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो इसी तरीके से आप अपने फ़ोन के अंदर अगर आपकी कॉलिंग स्क्रीन शो नहीं होती है तो उसे आप सही कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।